अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जहां पर पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल हो रहा होता है। हमें यहाँ पर क्या ए बी की लंबाई निकालनी और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है। आपके एनसीईआरटी एग्जाम्पल में पीवाईक्यू में बहुत बार आया हुआ है क्वेश्चन, तो अगर ये वन मार्क्स में आता है तो भी आपको समझ में आ गया, और अगर ये थ्री मार्क्स में आता है तो भी आपको समझ में आ गया। तीनों साइड दे रखी है, अभी थोड़ा मुश्किल सा हो जाता है। तो इस क्वेश्चन में ना मेरी एक बात ध्यान रखना हमेशा, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं जल्दी जल्दी कमेंट करके शेयर करना, ताकि मैं अब नेक्स्ट ना एपी और ट्रायंगल्स के ऊपर काम कर सकूं। ज्यादा समय नहीं है तो प्लीज जितना हो सके उतना शेयर करना। हरे कृष्णा Class 10, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बढ़िया होंगे और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन काफी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आपको पता है सर्कल्स की सीरीज चल रही थी, सर्कल्स में बहुत दिक्कतें आती हैं, बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं, हम नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते, प्रूफ that वाले क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते, कुछ समझ नहीं आ रहा, थ्योरम दो ही पड़े हुए हैं पर और थ्योरम का इस्तेमाल किया गया है, सर कुछ भी नहीं हो रहा है, प्लीज इसके ऊपर एक सीरीज बनाइए। तो ये सर्कल की सीरीज, ये गिफ्ट है आप सभी के लिए। और केवल सर्कल ही कहा यार, ट्रिग्नोमेट्री प्रॉब्लम थी, ट्रिग्नोमेट्री के प्रूफ that वाले क्वेश्चंस में चार वीडियो तो मैंने सारे प्रॉब्लम खत्म करे। वर्ड प्रॉब्लम दिक्कत आती थी, मैंने दो वीडियो तो पूरे वर्ड प्रॉब्लम खत्म करे। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में समझ नहीं आता था कौन सा फॉर्मूला कहां लगाना है, दिक्कतें आती थी, तो मैंने दो पार्ट में उसे खत्म किया। और यह चौथा वीडियो हमारे पास है सर्कल्स का, जिसमें एक वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूं और आज है पार्ट टू। तो जो बच्चा पहली बार इस वीडियो को देख रहा है उससे रिक्वेस्ट है पार्ट वन जाके यार जरूर से देख लेना, क्योंकि पार्ट वन में मैंने सारे थ्योरम्स और टाइप वन कराया और आज हम कवर करने वाले type two, type three and type four. हम तीन टाइप आज कवर करने वाले हैं। इसके बाद हमारे पास एक लास्ट वीडियो होगी जहां पर हम बाकी के बच्चे कुछ टाइप जो है वो कवर करने वाले। फिर सर्कल्स होगा खत्म। इसके बाद आप लोगों ने डिमांड करिए अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और ट्राइंगल्स की, इसके ऊपर काम चालू कर दिए, कंटेंट रेडी है, बस ये खत्म हो जाए फिर शूट करके आपके सामने परोस देंगे। वीडियो में आगे जाने से पहले यार कोई भी डाउट निकल के आता है तो आप लोग व्हाट्सएप पे मुझसे डाउट पूछ सकते हैं। टेलीग्राम में चैनल बना हुआ है, पांच हजार से ज्यादा बच्चे हैं, जाओ अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया जाके ज्वाइन कर लो। आप सबसे रिक्वेस्ट है यार, इंस्टाग्राम पे, आप यूट्यूब पे तो बड़ा प्यार दिखा रहे हो मुझे, पर इंस्टाग्राम में आपने मुझे फॉलो नहीं कर रखा, तो अभी जितने भी बच्चे इंस्टाग्राम पे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा यार अपनी आईडी की, जाके मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, दीपक भट्ट फोर फाइव फोर ये मेरी आईडी है। मुझे नहीं पता, आज सभी जाके जो इंस्टाग्राम फॉलो कर देना। अरे पता कल बेइज्जती में दोस्त ने पूछा इंस्टाग्राम में कितने फॉलोअर्स तेरे, मैंने कहा पूरे एक हजार है। कह रहे बस एक हजार, वो तो मेरे ऐसी ही है, नॉर्मल ही है, वो तो कुछ है भी नहीं, फिर भी यार देखो अब एक बा-, बारह सौ ही है, तो यार बेइज्जत का सवाल है, ठीक है, जाओ जाके सारे फॉलो बढ़ाओ। दस हजार का टारगेट है हमारा, एक महीने के एंड तक दस हजार फॉलोअर्स करने कैसे भी इंस्टाग्राम के ऊपर, ठीक है। और फेसबुक में पेज है, वहां फॉलो करना चाहते हो वहां भी कर सकते हो। और हाँ, जितने भी क्वेश्चन मैंने ट्रिग्नोमेट्री में लिए, जितने वर्ड प्रॉब्लम मैंने लिए चैप्टर फोर में, जितने भी क्वेश्चन सरफेस एरिया वॉल्यूम में लिए, और जो इस बार सर्कल्स में ले रहा हूं, इन सारे क्वेश्चंस ना मैंने लिए आपके पीवाईक्यू से, कोई एरे गैरे नत्थु गैरे क्वेश्चंस नहीं है, सीबीएसई पीवाईक्यू रिपीट करती है।
और पीवाईक्यू से याद है हमारे पीवाईक्यू की सीरीज भी चल रही है साथ साथ में, जहां पर मैं आपको लास्ट सेवन ईयर के क्वेश्चन करा रहा हूं, वो भी चैप्टर वाइज। कौन सा चैप्टर वाइज? तो ये हम जो इस किताब से हम लोग कर रहे हैं शिवदास पब्लिकेशन की, तो ये किताब जो है आप लोग देख सकते हो, परचेजिंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सारे क्वेश्चंस जो है मैंने इसी किताब शिवदास पब्लिकेशन से ही ली है, ठीक है। आइए आप बात करते हैं टाइप टू की, और मैं उम्मीद लेके चलता हूं, ये मान के चल रहा हूं कि आप लोगों ने टाइप वन देखा हुआ है। किस किस बच्चे ने टाइप वन देख लिया एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, मुझे आंकड़ा चेक करना है। और आज बारी हमारे पास क्या टाइप टू की, किसकी बारी है? आज टाइप टू की बारी है। सबसे पहले कोई भी टाइप हो ना, पहले समझा करो उस टाइप में किस प्रकार के क्वेश्चन आने वाले हैं। इसमें क्वेश्चंस आने वाले हमारे सरकमस्क्राइबिंग वाले। आपने अक्सर सुना है कि triangle circumscribing a circle, triangle circumscribing a circle, quadrilateral circumscribing a circle, hexagon circumscribing a circle, जितने भी प्रकार के सर्कल को सब सरकमस्क्राइब करते हैं ना, ये सारे क्वेश्चन हम करेंगे। आसान, थोड़ा मुश्किल और मुश्किल लेके चलेंगे। तो यहां पर हम लोग चार क्वेश्चन करने वाले, बिल्कुल ध्यान से सारे क्वेश्चन को समझने का प्रयास करना, ठीक है। ओके, तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? In the given figure ABC is circumscribing a circle. Triangle हमारे पास एबीसी है, इसने सर्कल को खा रखा है, सरकमस्क्राइब कर रखा है। Find the length of BC. हमें इस बीसी की लंबाई निकालनी है। किसकी लंबाई निकालनी है? बीसी की लंबाई निकालनी है। अब जितने भी इस प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं वहां पर हम लोग को ना सारे कौन सा थ्योरम 10.2 का इस्तेमाल करना होता है कि एक्सटर्नल पॉइंट दे रखा है, एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट सर्कल में खींचे जा सकते हैं और उन दोनों की लंबाई बराबर बराबर होती है, ठीक है। मतलब अगर मुझे बीसी पूरी लंबाई निकालनी है तो मेरे पास ये पॉइंट, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट ये हमारे पास, ठीक है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, ये पॉइंट ऑफ हमारे पास क्या है, कॉन्टेक्ट हमारे पास दे रखा, ठीक है। यहां पर इस पॉइंट से दो टेंजेंट बन रहे हैं, इस सी पॉइंट एक्सटर्नल पॉइंट दो टेंजेंट बन रहे हैं और इस पॉइंट से एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बन रहे हैं और इन सारे टेंजेंट की लंबाई क्या होती है, बराबर बराबर होती है। मतलब क्या है, ये वाला आपका इसके बराबर है, ये वाला लंबाई जो है इसके बराबर है और ये वाली लंबाई जो है इसके बराबर है। यही तो हमने सीखा थ्योरम 10.2 में, हाँ कि नहीं। तो इसका मतलब अगर मुझे बीसी की लंबाई निकालनी है तो बीएल पता होना चाहिए और एलसी पता होना चाहिए, तभी हम बोल सकते हैं बीसी जो है कितना निकल के आएगा बोलो, एलसी और प्लस में बीएल। तो अगर हमें पता चल गया बीसी और बीएल और एलसी तो अपना काम बन जाएगा बीसी का, ठीक है। तो सारा ध्यान क्या होना चाहिए, बीएल पे और एलसी में। अच्छा, मैंने भी कहा सी एक्सटर्नल पॉइंट है, है ना, तो ये हमारे पास लेंथ और ये लेंथ के दोनों बराबर होंगे, क्यों, एक्सटर्नल पॉइंट दोनों टेंजेंट की लंबाई बराबर। तो ये 6 सेंटीमीटर, तो ये भी 6 सेंटीमीटर ही निकल के आएगा, बात समझ आई है। ऐसी अगर हमारे पास ये बी एन जो है और B L, B external point से दो टेंजेंट खींची गई है, दोनों की लंबाई बराबर, तो अगर ये 4 सेंटीमीटर है तो ये भी 4 सेंटीमीटर ही निकल के आएगा। बोलो बात समझ आई नहीं आई? तो हम क्या बोलेंगे, ये आ गया 6 प्लस में 4, तो बी एल जो है कितना आ जाएगा बोलो सारे बच्चे, 10 सेंटीमीटर निकल के आ जाएगा। आप कुछ बच्चे सर ये तो हमें पता था, देखो जो मैंने सीरीज बनाई है उन सभी बच्चों के लिए बनाई है जिनको सर्कल्स के अंदर कुछ भी नहीं आता, तो मुझे सबका ध्यान रखना होता है। अगर आपको क्वेश्चन आता है मान लो, तो फटाफट से इसको सॉल्व किया और आप आगे बढ़ जाओ स्किप करके, ठीक है। लेकिन वो जो बच्चे को कुछ भी नहीं आता उनको भी हमने यहाँ पर लेके समझ, वो भी तो हमारे यार फैमिली के मेंबर है ना, उनको भी साथ लेके चलना पड़ता है। तो आपने क्वेश्चन देखा, मान लो आता है, सॉल्व किया, इसके आंसर चेक किया, भाई सही है, स्किप करके आगे बढ़ गए। इस तरीके से भी आप कर सकते हो जिनको अच्छे से ये आता है, ठीक है। अभी जैसे लेवल आगे बढ़ेगा, टाइप्स बढ़ेगी, क्वेश्चंस और मुश्किल मुश्किल होते चले जाएंगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन टू ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर, सेम ऐसा ही मिलता जुलता क्वेश्चन है। आइए प्रयास करते हैं सभी बच्चे। क्या बोला, in the given figure AP दे रखा फोर सेंटीमीटर, इस फिगर में हमें जो एपी है वो फोर सेंटीमीटर, एसी ये पूरी लंबाई एसी नाइन सेंटीमीटर है और बीक्यू दे रखा है six centimetre. Find the semi perimeter of triangle ABC. हमें बोला गया ए बी और सी जो ट्रायंगल है इसका सेमी पैरामीटर निकालना है। क्या होता है सेमी? सेमी का मतलब आधा, किसका आधा? पैरामीटर का आधा को सेमी पैरामीटर बोलते हैं। इसका मतलब अगर बात करेंगे किसकी, सेमी पैरामीटर की बात करेंगे, सेमी पैरामीटर की बात करेंगे तो वो क्या होता है? वो होता है पैरामीटर का हाफ, पेरीमीटर का हाफ निकल के आता है, ठीक है, बात समझ आई। और क्या होता है पैरामीटर? पैरामीटर का मतलब, किसी भी ट्रायंगल के पैरामीटर का मतलब होता है उसके तीनों जो साइड्स है उनकी टोटल लंबाई, उनको जोड़ना है। मतलब क्या है कि ए बी, भाई ए बी कितनी लेंथ है, प्लस में बी सी कितनी लेंथ है और प्लस में ए सी कितनी लेंथ है, इसका आधा हमें निकालना है। बोलो बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? तो अब हमें तीनों साइड पता होनी चाहिए, ए बी पता होना चाहिए, ए बी सी और ए सी। आओ तीनों पता लगाते हैं, ठीक है, ध्यान सुनना। अच्छा तीनों साइड क्या क्या होंगी, सुनो ध्यान से। ये अगर हमारे पास सिक्स सेंटीमीटर है, क्या क्यूबी, अगर ये एक्सटर्नल पॉइंट हमारे पास है तो इस एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट सर्कल में जा रहे हैं, कौन कौन से, एक तो बीपी जा रहा है और एक बीक्यू जा रहा है, दोनों की लंबाई बराबर, थ्योरम टेन पॉइंट टू। तो अगर ये सिक्स सेंटीमीटर है तो ये भी सिक्स सेंटीमीटर ही निकल के आएगा, ठीक है, बात समझ में आई नहीं? देखो एसी तो हमें पता कितना है, नाइन सेंटीमीटर दे रखा है, और ए बी भी हमें पता लग गया, ए बी कितना होगा, ए बी हो जाएगा अपने पास चार प्लस में छह, कितना दस सेंटीमीटर निकल के आएगा। लेकिन अब सारा का सारा हमें ध्यान लगाना है सी क्यू निकालने के लिए। क्यों? अगर मेरे को बीसी निकालना है, बीसी अगर मुझे बीसी निकालना है तो बी क्यू तो पता है, ये नहीं पता, ये अगर पता चल जाए तो मेरा काम बन जाएगा, मैं बीसी को भी आराम से निकाल लूंगा, ठीक है। अब समझो ध्यान से, ये फोर है, ये फोर है, अगर ये एक्सटर्नल पॉइंट मान लूं ए को, तो ए आर और A P, A external point से खींची हुई दो टेंजेंट है और दोनों टेंजेंट की लंबाई बराबर होती है। तो अगर ये चार है, इसका मतलब ए से लेकर आर तक चार सेंटीमीटर हो जाएगा। बोलो हाँ। ये पूरी लंबाई ए सी, पूरी लंबाई नौ है और अगर ए आर चार है तो आर सी कितना होगा, नौ में से चार घटाएंगे पांच आएगा, कितना आएगा पांच, तो ये आ गया फाइव सेंटीमीटर, कौन सा आर सी। और अगर सी को मैं एक्सटर्नल पॉइंट मान लूं तो जितना सी क्यू है उतना ही सी आर होगा, थ्योरम टेन पॉइंट टू। तो अगर ये पांच है तो ये भी कितना आएगा, पांच सेंटीमीटर ही आएगा, और छह प्लस पांच ग्यारह सेंटीमीटर, तो बी सी कितना आ गया अपने पास, ग्यारह सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। और ए सी हमें गिवन था कितना, 9 सेंटीमीटर। तो तीनों लंबाई, तीनों साइड की लंबाई हम लोग को मिल चुकी है। कितना आसान है, आइए पुट करते हैं। तो ए बी हो गया 10 सेंटीमीटर, प्लस में बी सी कितना अपने पास 11 है, और प्लस में ये 9 दे रखा है, अपॉन पे 2 आएगा, ठीक है। कितना आ गया ये 20 प्लस 10 30, 30 डिवाइड बाय 2 जो कि 15 सेंटीमीटर निकल के आएगा। तो हमारे पास ऐसे क्वेश्चन आपके पीवाईक्यूज में बहुत सारे भरे हुए हैं, आपके 2 मार्क्स में क्वेश्चन काफी ज्यादा आते हैं, इसलिए आप सभी को पता होना चाहिए। आप टेंशन मत लीजिए, Circles की पूरी जिम्मेदारी मेरी है इस वीडियोस के माध्यम से, कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ने दूंगा, मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन को कोशिश करूंगा यहां पर कवर करने की, बिल्कुल चिंता मत लीजिए, बस आप वीडियोस को एंजॉय कीजिए और साथ साथ में पेशेंस, have patience. कुछ भी चीज नया सीखते ना, पता मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं। जब मैं अभी कहना मैं मृदंगा सीख रहा हूँ, कितने बच्चों को पता है मृदंगा किसे कहते हैं? मृदंगा कीर्तनों में इस्तेमाल किया जाता है। मैं मृदंगा सीख रहा हूँ पता है, लेकिन मेरे अंदर आ रहा था ना कि मेरे को फटाफट से ना बजाना आना चाहिए, मैं सीधा कीर्तन में बजाऊंगा। ये क्या स्टार्टिंग से है ना कुछ मंत्र होते हैं, तेरे खेटा और कुछ मंत्र होते हैं और बहुत सारे मंत्र इसमें होते हैं, ठीक है। तो वो सीखने का मेरा मन नहीं कर रहा था, मैं सोच रहा कि यार क्या ये बोरिंग से चल रहा है, तेरे ये क्या प्रैक्टिस करने के लिए बोल रहे हैं, सीधा मुझे उसमें आना है। और मैंने क्या करा, सीधा जो है उस वीडियो सीरीज में 40-50 जो लेक्चर थे वो देख लिए, भाई सीधा कैच बजाते हैं, वो तो सीख गया मैं, उतना पार्ट तो सीख गया, पर आगे के लिए ना मुझे पता चला कि मुझे बेसिक्स पता होना चाहिए। अब चाहे मेरा इच्छा हो चाहे ना हो, पर बेसिक्स अगर क्लियर नहीं है तो भले एक दो टॉपिक मैं सीख लूंगा, एक दो मंत्रा सीख लूंगा, बट सभी मंत्रा को परफेक्ट करने के लिए मुझे बेसिक्स आना जरूरी है। इसलिए हमें सारे बेसिक्स पता होना जरूरी है। Have patience, किसी चीज को सीखने के लिए पेशेंस बहुत जरूरी है। और मुझे पता है GYAANI KEEDA family के जितने भी मेंबर हैं उनके पास पेशेंस है और समझदारी से काम लेते हैं, सारे क्वेश्चंस करेंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन 3 ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। ओके, अब ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आता है तो 3 मार्क्स का कंफर्म क्वेश्चन है, इसको याद से नोट कर लेना, सारे ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें क्या खास बात है, इस क्वेश्चन में ना तीनों साइड दे रखी है। पहले क्या बोला गया कि ट्रायंगल सर्कमस्क्राइबिंग अ सर्कल, ठीक है, और तीनों साइड दे रखी है। हमें बोला गया भाई ए बी दे रखा है कितना 12 सेंटीमीटर, बीसी दे रखा है 8 सेंटीमीटर और अपने पास एसी दे रखा है 10 सेंटीमीटर। तो कह रहा बताओ निकालो, एडी निकालना है, एडी निकालना है और बीई निकालना है और सीएफ, ये सब चीजें निकालनी है। तीनों साइड दे रखी है। अभी थोड़ा मुश्किल सा हो जाता है। तो इस क्वेश्चन में ना मेरी एक बात ध्यान रखना हमेशा, जब तीनों साइड दे रखी हो ना तो किसी के भी एक को ना, कोई भी एक साइड को, एक छोटे पार्ट को, मान लो ये ए एक्सटर्नल पॉइंट है, ठीक है, और यहां से दो टेंजेंट खींच रहा हूं मैं, एडी और एएफ, दोनों की लंबाई बराबर। तो लेट मान लिया मैंने एडी को एक्स, क्या मान लिया मैंने एडी को, एडी को मैंने एक्स मान लिया। अब इसको एक्स मान के मैंने पूरे उसको भर लेना, क्या करना है, पूरे साइड को भर लेना है। अगर मेरे पास ये एक्स है, एबी की लंबाई कितनी है, एबी मेरे पास 12 सेंटीमीटर है। अगर ये एक्स है तो ये 12 माइनस में एक्स निकल के आएगा, हाँ या ना, ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोगों को, ठीक है, ये 12 माइनस एक्स निकल के आएगा। अच्छा अगर ये एक्स है तो ये कितना होगा, ये भी एक्स हो जाएगा। अगर ये 12 माइनस एक्स है तो ये भी 12 माइनस में एक्स ही निकल के आएगा, ठीक है।
अब, अब एसी कितना है, एसी हमारे पास 10 सेंटीमीटर है और पूरे 10 में से ये पार्ट एक्स है तो ये 10 माइनस में एक्स निकल के आएगा, और अगर ये 10 माइनस एक्स है, ये एक्सटर्नल पॉइंट दोनों टेंजेंट लंबाई बराबर, तो ये भी 10 माइनस एक्स निकल के आएगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? और ऐसी साइड जहां पर दोनों एक्स नेगेटिव है, इस साइड को हमने उठा लेना है। किसको उठा लेना है? हमने बीसी को उठा लेना है। बीसी का मतलब क्या हुआ? सीई और प्लस में क्या? ईबी। ये हमें इस तरह ध्यान रखना है। अच्छा बीसी कितना गिवन है? बीसी हमें टोटल 8 दिया हुआ है, तो 8 इक्वल टू सीई कितना हमारे पास? 10 माइनस में एक्स, और ईबी कितना अपने पास? 12 माइनस में एक्स, ठीक है, ध्यान रखना। तो 8 इक्वल टू आ गया माइनस एक्स माइनस एक्स, तो आ गया, अ, ten plus eight twenty two, twenty two minus में टू एक्स निकल के आ गया। अब ये टू एक्स यहाँ पर आ जाएगा और ट्वेंटी टू माइनस में एट निकल के आएगा, तो two x is equal to हो जाएगा कितना अपने पास? 14, है ना, 14 हो जाएगा, है ना, और एक्स आ जाएगा seven, fourteen upon two seven निकल गया, सेवन सेंटीमीटर जो है एक्स निकल के आ गया। क्या निकल के आ गया? एक्स आ गया 7 सेंटीमीटर निकाल के। अच्छा हमें क्या निकालना था? हमें एडी निकालना था। एडी क्या था अपने पास? एडी हमने एक्स माना था जो कि 7 सेंटीमीटर आ गया। दूसरा क्या निकालना? बीई निकालना है। बीई चेक करो कहां पर है, बीई है 12 माइनस एक्स, तो 12 माइनस में एक्स 7 है तो आ गया 5 सेंटीमीटर, ठीक है यहाँ तक। और फिर क्या निकालना है? सीएफ निकालना है, तो सीएफ कितना निकल के आएगा बताओ? सीएफ दे रखा हमें 10 माइनस एक्स, तो 10 माइनस एक्स हो जाएगा अपने पास 10 माइनस में 7 जो कि आ गया 3 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हम लोगों ने तीनों साइड को निकाल लिया है। तो याद रखना अगर हमारे पास क्या है, अगर छोटे मोटे तोड़ के दे रखे, मतलब समझ जाओ हमें सिर्फ फिल करने होते हैं और माइनस करके आंसर निकल जाता है। लेकिन अगर तीनों साइड हमें दे रखे हो, तीनों साइड अगर हमें गिवन हो तो कैसे निकालेंगे? दो को हम भरेंगे और जहां पर दोनों नेगेटिव होगा उसको ऐड करके निकालेंगे। ये सारी चीजें आपने अपने दिमाग में रखनी है। मजा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हो, ठीक है। अभी और आगे चलते हैं, धीरे लेवल और बढ़ाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मेरा फेवरेट क्वेश्चन और सीबीएसई का भी बहुत बार क्वेश्चन ये आपके एग्जाम में अच्छे से आ चुका, ध्यान सुनेगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? In the given figure a circle touches all the four side of a quadrilateral. इसका मतलब क्या है? क्वाड्रिलेटरल सर्कमस्क्राइबिंग अ सर्कल, ठीक है। जहां पर ए बी दे रखा है 6 सेंटीमीटर, पूरा ए बी कितना है? 6 सेंटीमीटर है, बी सी 9 है, सी डी 8 है, और हमें लेंथ ए डी निकालना है, हमें ए डी निकालना है। अब ये क्वेश्चन आपके दो तरीके से आते हैं, एक आता सब्जेक्टिव में और एक आता ऑब्जेक्टिव में, एक मार्क्स का। अगर ये क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में आता है, अगर ये क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में आता है, पहला क्या बोला मैंने, अगर ये क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में पूछता है तो हमें एक चीज याद रखनी है। क्या याद रखनी है? जब भी कोई भी क्वाड्रिलेटरल किसी भी सर्कल को सर्कमस्क्राइब करता है तो उनके अपोजिट साइड का सम बराबर होता है। One more time, opposite side का सम बराबर होता है। कहने का मतलब क्या है कि ए बी, ए बी प्लस में सी डी जो है इक्वल टू कितना, बी सी प्लस में ए डी। तो हम डायरेक्ट इस रिजल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोबारा बता रहा हूं मैं, जब भी कोई क्वाड्रिलेटरल किसी सर्कल को सर्कमस्क्राइब करता है तो इनके अपोजिट साइड का जो सम है वो बराबर हो जाता है, ठीक है। ये आप डायरेक्ट यूज करोगे जब आएगा क्वेश्चन वन मार्क्स में, लेकिन जब ये क्वेश्चन तीन मार्क्स में आपके एग्जाम में आएगा तो वहां पर हमें इसको प्रूफ करना पड़ेगा, जो कि मैं अभी आपको करके बताऊंगा। और प्रूफ करने वाला क्वेश्चन कहां से, एनसीईआरटी से बनता है, ठीक है। आइए पहले निकालते हैं। एबी कितना है, सिक्स है, प्लस में सीडी कितना अपने पास एट है, इक्वल टू बीसी कितना नाइन है, प्लस में एडी हमें निकालना है, ठीक है। और eight plus four, eight plus six fourteen minus में नाइन इक्वल टू एडी निकल के आ गया, और एडी जो है कितना आ गया, फाइव सेंटीमीटर आ गया। तो अगर ये वन मार्क्स में आता है तो आपने इस तरीके से डायरेक्ट रिजल्ट को करना है, ठीक है। लेकिन अगर मान लो ये वन मार्क्स में नहीं आता, अगर ये वन मार्क्स में नहीं आता तो कैसे करोगे, तब आपने क्या करना है, जो पॉइंट्स है ना इसको मानना है। ये पॉइंट पी हो गया, ये वाला पॉइंट क्यू हो गया, ये वाला पॉइंट आर हो गया, और ये वाला पॉइंट जो है एस हो गया। इस तरीके से आपने पॉइंट्स को लिख लेना। बात समझ में आई नहीं आई, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, ठीक है, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। हमें पता है कि अगर मैं ए एक्सटर्नल पॉइंट लेकर चल रहा हूं तो एपी जो है एएस के बराबर, ठीक है, क्या होगा, AP is equal to AS, this is our equation number first, ठीक है। सेम ऐसी अगर बी को एक्सटर्नल पॉइंट लेकर चलूंगा तो बीपी बराबर पे बीक्यू, सिंपल, ठीक है। तो बीपी बराबर में कितना आएगा, बीक्यू निकल के आएगा, इक्वेशन नंबर सेकंड निकल के आएगा, ठीक है। सेम ऐसी अगर मैं सी को एक्सटर्नल पॉइंट मान लूं तो RC equal to C Q निकल के आएगा, ठीक है। तो हम बोलेंगे RC is equal to C Q, equation में क्या हो जाएगा, ये अपने पास थर्ड हो जाएगा। और सेम अगर डी को एक्सटर्नल पॉइंट मान लूं तो D R equal to D S हो जाएगा, है ना। तो D R equal to D S, और इन सब पे रीजन क्या लिखोगे, इन सब पे रीजन लिखोगे थ्योरम 10.2, थ्योरम 10.2, इस तरह के लिखोगे। आप ये भी लिख सकते हो, वरना एक काम कर से लिख सकते हो कि the length of tangent drawn from the external point are equal in length, proper उसकी स्टेटमेंट में लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक बात। आप क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो ये सबको ऐड कर दो, एडिंग फर्स्ट टू फोर्थ, एक से लेकर फोर्थ तक ऐड कर दो, ठीक है। आइए ऐड करते हैं, कितना आएगा, ये आएगा एपी है ना, और प्लस में बीपी और प्लस में आरसी और प्लस में D R is equal to आएगा एएस, एएस प्लस में बी क्यू और प्लस में सी क्यू और प्लस में डी एस निकल के आएगा, ठीक है। अब एपी में बीपी जोड़ेंगे तो क्या आएगा, एपी और प्लस में बीपी, तो कोई कितना बन गया, ये एबी बन जाएगा, ये आएगा आपका एबी निकल के, प्लस में RC plus D R, RC plus D R बन गया आपका सीडी बन जाएगा, कितना आएगा, सीडी निकल के इक्वल टू ए। अब देखो यहाँ पर ना पी पी था यहाँ पर, यहाँ पर आर आर था, ऐसे यहाँ पर अगर एस है तो यहाँ भी एस आर जुड़ेगा, तो A S plus D S है ना, A S plus D S कितना आएगा, ए डी निकल के आ जाएगा, ठीक है। और ऐसी B Q plus C Q, B Q plus C Q कितना आएगा, बी सी, तो बी सी प्लस ए डी, तो बी सी प्लस में ए डी। बात वही निकल के आ गई कि अगर quadrilateral circumscribing a circle then उसके अपोजिट साइड का जो सम होगा वो इक्वल होगा, और इसी का इस्तेमाल करके हम लोग आंसर निकाल चुके हैं। कितना आंसर आता है एडी का, 5 सेंटीमीटर आंसर निकल के आता है, जो कि आपको पता चल चुका है। तो अगर ये 1 मार्क्स में आता है तो भी आपको समझ में आ गया, और अगर 3 मार्क्स में आता है तो भी आपको समझ में आ गया। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपके बनते हैं किसमें, आपके टाइप 2 में बनते हैं, जहां पर कोई भी हमारे पास डायग्राम होगा, है ना, ट्रायंगल्स हो सकता है, क्वाड्रिलेटरल हो सकता है, वो सर्कमस्क्राइब करता है किसी सर्कल को, और ये बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। हमें ना बहुत ज्यादा क्वेश्चंस करने की नीड नहीं है, हमें सीबीएसई को समझना है कि वो क्या क्वेश्चन पूछती है, वो क्या चाहती है। हम क्या सोच, आपको पता ना, सर्कल में से केवल 2 या 3 क्वेश्चन आने वाले हैं। अब 2 या 3 क्वेश्चन के लिए आप इतने भयंकर भयंकर क्वेश्चन कर लो जो कि CBSE out exam point of view से भी बाहर है, क्या फायदा, क्या फायदा। हमें वो क्वेश्चन करने चाहिए जो कि सीबीएसई पूछती है, या सीबीएसई जो किताब रिकमेंड कर रही है, एनसीईआरटी, NCERT Exemplar या फिर आरएस अग्रवाल ज्यादा अगर और हैवी लेवल करना है तो यहां से हमें क्वेश्चंस करने हैं। समझ गया मेरी बात को? सिंपल रहना है, स्मार्ट वर्क करो, हार्ड वर्क करने की नीड नहीं है, ठीक है। तो जो पीवाईक्यूज में क्वेश्चंस है पहले हमें उनकी प्रैक्टिस करनी है अच्छे से, उसके बाद फिर किसी और चीज करनी है, ठीक है। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप में। टाइप नंबर कौन सा है? टाइप 3। और टाइप 3 भी काफी ज्यादा आपके एग्जाम में पूछे गए सारे क्वेश्चंस आपके ना पीवाईक्यूज के क्वेश्चंस है। अब इसका टॉपिक समझो, इसमें क्या होता है, हमेशा इसमें क्या होता है ना कि एक एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट खींची जा सकती है ये, और दोनों टेंजेंट की लंबाई बराबर होती है, हमें पता है। लेकिन इसमें क्या होना, एक थर्ड टेंजेंट आता है जो कि बाकी दो टेंजेंट को कट कर रहा होता है, ठीक है। बात समझ में आई? सेम देखो ये वाला क्वेश्चन देखो, यहां पर ही वही है कि हमारे पास एक और टेंजेंट है जो कि इसको कट कर रहा है, ठीक है। और सेम हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से कि ये दो टेंजेंट तो है बट एक और टेंजेंट है जो कि इन दो टेंजेंट को कट कर रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन किस प्रकार से किस पैटर्न में करते हैं, आइए उसको सीख लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप करेंगे, वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मजा आने वाला है। हर प्रकार के क्वेश्चंस को हम लोग हार्ड फेंकेंगे, टेंशन क्यों लेते हो यार, किसी भी चीज में नहीं रहेगी पीड़ा if you follow GYAANI KEEDA। Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जो बच्चे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। चलिए टाइप 3 करते हैं। टाइप 3 आइए। इस टाइप में आपको क्या खास बात है मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। अब समझने का प्रयास करते हैं। इस टाइप में हम एक ही तरह का हम कॉन्सेप्ट यूज कर रहे होंगे। रीड करते हैं। इन द गिवन फिगर, ठीक है, हमारे पास क्या बोला गया है कि एपी, बीपी और KN are the tangent to the circle, proof that KN, जो केएन है वो इसके बराबर ये प्रूफ करना है। अब ये बिल्कुल बेसिक चीज है जो कि हम लोग आगे क्वेश्चन पर इस्तेमाल करेंगे, तो अगर हम ये समझते हैं तो आगे समझने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। सबसे पहले आपको यहाँ चीज समझाता हूं। देखो यहां पर समझने वाली बात क्या है कि अगर मैं पी को एक्सटर्नल पॉइंट मानता हूं तो एपी जो है वो बीपी के बराबर है, ये वाली बात पता है हम लोग को।
बोलो इतनी बात पता है, हाँ है ना। और साथ ही साथ में अगर हमारे पास के को एक्सटर्नल पॉइंट माना जाए तो ए के और के सी बराबर है, ए के जो है वो के सी के बराबर, सिर्फ समझा रहा हूं अभी मैं, क्वेश्चन भी करा रहा हूं, ठीक है। ऐसी अगर एन को एक्सटर्नल पॉइंट माना जाए तो बी एन जो है वो एन सी के बराबर है, तो B N equal to N C. बस ये तीन चीज आपको समझनी है इसमें और कुछ भी नहीं है। ये तीन चीज का ही सारा का सारा इसमें क्या होता है, खेल होता है, ठीक है। आइए अब इस क्वेश्चन को करते हैं आराम से। अब सुनो ध्यान से, सुना ध्यान से, ओके। हमारे पास के एन है, लेट सपोज के एन है। अगर मैं क्वेश्चन में देखूं के एन को मैं लिख सकता हूं के सी प्लस सी एन, भाई के एन है के सी प्लस सी एन, ठीक है, तो के सी प्लस में सी एन, तो मेरे ख्याल से के एन ये होना चाहिए था। क्या हमारा आंसर आएगा? नहीं यार, के सी सी एन नहीं है, ए के और बी एन है। अच्छा आप क्या करा है यहाँ पर, ऐसा क्या कर रखा है इन लोगों ने बवाल, तो आइए समझते हैं। अब सुनो ध्यान से यार, मैंने बता दिया जो के सी है, क्या मैं के सी के बदले ए के लिख सकता हूं? क्यों? क्योंकि के सी और ए के तो बराबर बराबर, क्यों? क्योंकि के एक्सटर्नल पॉइंट हो गया और दोनों टेंजेंट की लंबाई बराबर। तो हम यहां पर लिख सकते हैं क्या कि के सी, के सी is equal to क्या होगा अपने पास, ए के होगा। क्यों? रीजन क्या दोगे? थ्योरम 10.2, क्या दोगे? थ्योरम 10.2। और सिमिलरली इसी प्रकार से हम कह सकते हैं जो सी एन है, हमारे पास जो सी एन है, सी एन के बदले अगर एन एक्सटर्नल पॉइंट है तो सी एन और बी एन बराबर, तो सी एन के बदले बी एन लिख सकते हैं। तो सी एन जो है कितने बराबर है, वो अपने बी एन के बराबर। क्यों? रीजन सेम, थ्योरम 10.2। तो आओ इसमें आ जाओ फटाफट से। तो के एन क्या बन गया, के एन बन जाएगा अपने पास, के सी की जगह हम लिखेंगे ए सी और प्लस में सी एन की जगह लिखेंगे बी एन। तो ये हमारे पास आंसर बन गया K N equal to A C plus में B N, not A C A K है ना, के सी की जगह ए के है, ए के है, ठीक है, ठीक है, ए के प्लस में बी एन। और ये हो गया अपने पास हैंड्स प्रूफ। इसका इस्तेमाल मैं अभी बहुत ज्यादा करने वाला हूं आगे, ध्यान समझ, ठीक है। तो I hope आपको एक बहुत छोटा सा क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसका इस्तेमाल आगे करते हैं, आइए बड़े क्वेश्चंस में बेसिक्स बहुत जरूरी है। अब थोड़ा क्वेश्चन बढ़ाते हैं, ठीक है। कह रहा है in the given figure XP and XQ are tangent, ठीक है। हमारे पास क्या है, एक्सपी और एक्सक्यू टेंजेंट है from X to the circle, ठीक है। ओ सेंटर दे रखा है, R is a point on circle, R circle में ही पॉइंट है, एंड ए भी उसमें टेंजेंट दे रखा है। Prove that X A, X A और प्लस में ए आर इक्वल दे रखा है एक्स बी प्लस में बी आर. हमें ये प्रूफ करना है, ये हमें प्रूफ करना है। अब इसको प्रूफ कैसे करेंगे, कैसे करेंगे प्रूफ, तो आइए मैं इसको, अरे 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 अरे, ठीक है, तो आइए इसको प्रूफ करके दिखाते हैं आपको आसान तरीके से। इसको हमें प्रूफ करना है, ध्यान सुनिए, ध्यान सुन, ध्यान सुनना। हमें बोला गया X A plus A R, X A plus A R equal to X B plus में बी आर, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। अच्छा चलो छोड़ो, सबसे पहले हमें क्या पता है, अगर एक्स एक्सटर्नल पॉइंट है तो एक्स से दो टेंजेंट खींचना है, एक्स पी और एक्स क्यू, तो हमें पता है X P is equal to X Q, बराबर का साइन आ गया, इतना आ गया, ठीक है। अच्छा अब मैं क्या एक्सपी को एक्स ए प्लस ए पी लिख सकता हूं? क्या लिखा मैंने? एक्स ए प्लस में ए पी, ध्यान सुनना, और एक्स क्यू को क्या लिखेंगे हम लोग? एक्स बी और प्लस में बी क्यू, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं एक्स ए लिया आया, यहाँ एक्स बी लिया आया, मेरा काम आसान हो रहा है। यहां पर क्यों आया ये थ्योरम 10.2, ये सब लिखना जरूरी है, थ्योरम 10.2, ठीक है। अब एक्स ए के बाद ना मुझे ए पी नहीं चाहिए, क्या चाहिए? ए आर चाहिए, ठीक है। मुझे ए पी नहीं चाहिए, ए आर, वही काम बन गया। अगर ए एक्सटर्नल पॉइंट है तो ए पी ए आर के बराबर होगा, हम यहाँ पर लिख सकते हैं as we know that A P is equal to A R, और सिमिलरली आर बी जो है वो बी क्यू के बराबर होगा, R B equal to B Q. बोलो बात समझ आई क्यों? ये थ्योरम 10.2 क्या हो जाएगा, ये थ्योरम 10.2। देखो सेम चीज का इस्तेमाल कर रहा हूं मैं जो पहले क्वेश्चन में किया था, ठीक है। अब जहां पर हमारे पास एपी है उसके बदले में क्या लिखता हूं ए आर, ठीक है, और बराबर में, ठीक है, बराबर में एक्स बी है, और जहां पर बी क्यू है वहां पर क्या लिखना है मुझे आर बी, तो प्लस में आर बी बोलो या बी आर बोलो, बात एक ही है। और लो जी हो गया हैंस प्रूव्ड, क्या हो गया ये, ये हमारे पास हैंस प्रूव्ड हो गया। तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपके दो मार्क्स में बहुत अच्छे से बन जाते हैं। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया। देखो स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं हम, यहाँ पर केवल मैंने आपको हल्का सा बताया कि ये होता है, इसका इस्तेमाल करके मैंने थोड़ा सा और ऊपर लेवल किया, अब थोड़ा सा ऊपर लेवल और कर लेते हैं। आइए अब इस क्वेश्चन करते हैं इन द गिवन फिगर। अब यहाँ पर ना ये क्वेश्चन कॉमन है, पैरामीटर वाला क्वेश्चन है, पैरामीटर पूछता है, कह रहा है सेम वही चीज है, मैं आपको बताया एक एक्सटर्नल पॉइंट है और ये टेंजेंट है, बी एक्सटर्नल पॉइंट है, ये दो टेंजेंट है, सी एक्सटर्नल पॉइंट है, ये दो टेंजेंट है, है ना। अब इसमें कह रहा है अगर एपी 12 दे रखा है तो आपको पैरामीटर बताना एबीसी का। अगर एपी हमें 12 दे रखा है तो इसका पैरामीटर बताना है एबीसी का, ठीक है। समझा दो क्या निकालना है, हमें निकालना है, हमें निकालना है पैरामीटर ऑफ, हमें निकालना है पैरामीटर, पैरामीटर निकालना किसका, पैरामीटर ऑफ ट्रायंगल एबीसी। तो पैरामीटर का मतलब क्या होता है, एबी और प्लस में बताओ एबी प्लस में बीसी और प्लस में एसी, इन तीनों साइड को हमें जोड़ना पड़ेगा पैरामीटर निकालने के लिए, और तीनों साइड हमें नहीं पता, हमें केवल और केवल क्या पता है, हमें केवल और केवल टेंजेंट की लंबाई पता है एक्सटर्नल पॉइंट ए से पी तक का, ठीक है। बात समझ में आई? अच्छा अच्छा, हमें एपी पता है और जितना एपी है उतना ए क्यू भी है, है ना भाई। एपी जो है वो ए क्यू के बराबर है, क्यों बराबर है, थ्योरम 10.1, क्या सॉरी 10.2, थ्योरम 10.2 से दोनों हमारे कितने होंगे, 12-12 सेंटीमीटर होंगे। अच्छा ठीक है, दोनों 12-12 होंगे। अब जब पैरामीटर निकालना हो ना तो इसका तरीका बदल जाता है, है कॉन्सेप्ट वही, हमें करना क्या है, हमें दोनों टेंजेंट की लंबाई जो उसको ऐड करना पड़ेगा, इसको नोट डाउन करना, ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है जो कि बहुत फास्ट करवाते हैं। हमें क्या करना है, दोनों टेंजेंट एपी को और ए क्यू को दोनों को जोड़ना है। अच्छा जोड़ने से फायदा क्या होगा, फायदा क्या होगा मैं बता रहा हूं, ध्यान से सुनो। एपी है, एपी प्लस ए क्यू, क्या मैं एपी को लिख सकता हूं एबी प्लस में बीपी ठीक है। फिर प्लस में क्या मैं ए क्यू को लिख सकता हूं सी क्यू प्लस में ए सी, हाँ या ना? भाई सी क्यू प्लस ए सी, ये भी प्लस बी पी, खत्म। ओके, अब ए पी कितना दिया हुआ हमें बारह, बारह, ये तो चौबीस हो गए, इक्वल टू ए बी हमें चाहिए, ए बी को ए बी रहने दो, प्लस में हमें बीपी और सी क्यू है, हमें बीपी सी क्यू नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए बीसी चाहिए। अब बीसी कैसे आएगा ध्यान सुनना, अगर ये एक्सटर्नल पॉइंट है तो बीपी जो है वो बीडी के बराबर आएगा, BP equal to BD. Same ऐसी जो सी क्यू है वो किसके बराबर होगा सी डी के, तो सी क्यू इक्वल टू कितना आएगा सी डी निकल के आएगा, सी डी क्यों आएगा theorem ten point two, theorem ten point two. बात समझ में आई? हमें तो भाई बीपी की जरूरत नहीं है ना, हमें तो बीपी में नहीं आना, हमें उसके मतलब बीडी चाहिए, तो यहां पर आ गया बीडी प्लस में सी क्यू की जगह आ गया सी डी, और हमें लास्ट में एसी तो चाहिए, एसी का एसी ही रह गया। ठीक है, बहुत आसान, बहुत ही ज्यादा आसान। आप सुनो ध्यान से, 24 इक्वल टू ए बी ये हो गया, प्लस में B D plus C D क्या बन गया आपका प्रॉपर, क्या बन गया B D plus C D B C बन जाएगा, तो आ गया बी सी और प्लस में ए सी निकल के आ गया। अब देखो ना ध्यान से, अब देखो ना ध्यान से कितना आ गया 24 निकल के आ गया यार। तो पैरामीटर जो हुआ कितना आ गया, जो पैरामीटर हुआ of triangle ABC, triangle ABC का वो आ गया आपका 24 सेंटीमीटर। अब अक्सर ना ये क्वेश्चन आपके एक मार्क्स में भी पूछता है, अगर क्वेश्चन एक मार्क्स में आएगा, जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर तीन टेंजेंट होते हैं, एक टेंजेंट ये एक्सटर्नल पॉइंट से और एक टेंजेंट बीच में जो कि बाकी दो टेंजेंट को दो पॉइंट पे टच कर रहा होता है, तो वो जो ऊपर ट्रायंगल बनेगा, इस ट्रायंगल जो पैरामीटर होता है वो बड़े वाले टेंजेंट की लंबाई का दोगुना होता है। क्या होता है दोगुना, तो इसका ट्रायंगल का पैरामीटर हमेशा दोगुना होता है बड़े वाले टेंजेंट के लंबाई के मुकाबले। अगर लंबाई 12 है तो 24 आएगा, 10 है तो 20 आएगा, 15 है तो 30 निकल के आएगा। I know आपको ये क्वेश्चन काफी अच्छे से समझ में आ गया, ये तीनों क्वेश्चन आपने बहुत बढ़िया तरीके से समझ लिए हैं। आइए इसका नेक्स्ट टाइप करते हैं, टाइप नंबर 4, लास्ट टाइप जो कि हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो मैं नहीं चाहता बहुत लंबी लंबी बने, छोटी छोटी वीडियोस बनेगी, आपको ज्यादा स्ट्रेस भी ना हो और चीजें भी सीखते चलो, ठीक है, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट को भी ध्यान देना है। तो अगर रोज अगर डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे की वीडियो बनेगी एक ही में तो आप भी फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, पूरा इतना बैठ भी नहीं पाओगे। इसलिए प्रैक्टिस के साथ साथ छोटे क्वेश्चंस करने, छोटे छोटे स्टेप्स लेने, स्मॉल स्मॉल मिलाते जाओ, लार्ज बनाते जाओ। ऐड देखा ना, चलो अब ये जो टाइप है टाइप 4, इसमें क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें ना एक सिंपल फिक्स प्रकार का कॉन्सेप्ट लग रहा होता है कि इसमें भी सेम हो जाए, कोई क्वाड्रिलेटरल जो है ना वो सर्कमस्क्राइब करता है, लेकिन जो क्वाड्रिलेटरल का एक एंगल ना 90 डिग्री का होता है, एक एंगल 90 डिग्री का होता है, और फिर ना इस सर्कल के रेडियस से लिंक्ड होता है पूरा क्वेश्चन, इस सर्कल के रेडियस से पूरा क्वेश्चन लिंक्ड होता है। सेम देखो सारे टाइप वाले समझो, यहां पर देखो समझो एक एंगल, एक एंगल हमारे पास क्या है वो 90 डिग्री का आपका यहां पर दे रखा होगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं है प्यारे प्यारे बच्चों को, ठीक है। सेम ऐसी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है इस तरीके से, ये भी राइट एंगल ट्रायंगल है, एक एंगल अपने पास क्या है 90 डिग्री का होगा, ठीक है, और यहां पर भी रेडियस से लिंक्ड है। इस तरीके के क्वेश्चन हमें इस टाइप में करने हैं। तो आइए मैं समझाता हूं पहले आपको करना है कैसे, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन में खास बात क्या होती है ना कि जो रेडियस है ना उसका इस्तेमाल करना पड़ता है, और जहां पर भी 90 डिग्री का एंगल है ना वहां पर हमेशा एक स्क्वायर बनाएंगे। क्या बनाएंगे? स्क्वायर बनाएंगे। इसको समझना, चाहे ट्रायंगल हो चाहे ये हो, हम वहां पर क्या कर रहे होंगे, एक स्क्वायर बना रहे होंगे। इससे क्वेश्चन आसान हो जाता है इस टाइप में, ठीक है। स्क्वायर से फायदा होता है। सुनो ध्यान से कैसे कह रहे हैं, फाइंड पीसी, हमें पीसी निकालना है। हमें क्या निकालना है? पीसी निकालना है। लेट सपोज पी की पीसी को मैंने एक्स मान लिया, हमें ये एक्स निकालना है, ठीक है। कह रहा है ए बी दे रखा है, ए बी ये पूरा ए बी दे रखा है मेरे को 13, मेरे को पूरा बी सी दे रखा है 7, और एडी, एडी का ये पूरा एडी दे रखा है मुझे 15, और कह रहा है ये सीपी निकालिए। अब भाई पूरी पूरी तो लंबाई दे रखी है, अब माइनस तो करनी भाई, कैसे निकालेंगे? और रेडियस दे रखा है 4 सेंटीमीटर, तो इस रेडियस से ही सारा काम लेना है। सुनना ध्यान से, अगर ये सर्कल की बात करूंगा, अगर मैं सर्कल की बात करूंगा, ये रेडियस 4 है तो जाहिर सी बात है ये भी रेडियस 4 सेंटीमीटर होगा, हाँ या ना, ठीक है। अब ये रेडियस और ये टेंजेंट, तो 90 डिग्री एंगल बनाएगा, थ्योरम 10.1, ठीक है। ये रेडियस ये टेंजेंट, तो 90 डिग्री एंगल, थ्योरम 10.1, और ये गिवन है यहाँ पर 9 डिग्री। अब किसी भी क्वाड्रिलेटरल में अगर तीन एंगल 90 डिग्री के हैं तो चौथा एंगल भी कितना होगा, 90 डिग्री का होगा ना भाई, तो ये भी 90 डिग्री। तो चारों एंगल क्या हुए आपके 90 डिग्री के हो गए। जब किसी क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल अगर 90 डिग्री के हो ना, तो या तो वो क्वाड्रिलेटरल स्क्वायर है या रेक्टेंगल है। अगर मान लो रेक्टेंगल है तो ये 4, तो ये पीडी भी 4 सेंटीमीटर आएगा, और ये 4 तो ये भी 4 सेंटीमीटर आएगा। तो ये रेक्टेंगल नहीं था, ये क्या था आपका स्क्वायर था। क्या था? स्क्वायर था। तो उसको लिखोगे कैसे अगर एग्जाम में आएगा, तो आइए पहले कहानी समझते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे कि O Q is equal to O P कितना आएगा हमारे पास, इक्वल टू 4 सेंटीमीटर, ये अपने पास क्या रेडियस के बराबर है, ठीक है, सिंपल है। और फिर हम बोलेंगे ओ क्यू है ना, O Q is perpendicular on किस पे, बोल दो पूरा कितना, ए क्यू, ठीक है। और सिमिलरली अपने पास क्या बोलेंगे, ओपी is perpendicular on क्या, पीडी। बाय थ्योरम ये क्या आएगा, थ्योरम 10.1, थ्योरम 10.1, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि angle Q is equal to angle D is equal to angle P कितना आ गया, 90 डिग्री निकल के आ गया, ठीक है। और हमें पता है कि एंगल O plus में एंगल Q plus में एंगल D plus में एंगल P कितना आएगा अपने पास, ये 360 होता है, है ना। और ये तीन पता कितने, नब्बे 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 के, तो ये तीन के दो सत्ताईस आ गया, तो एंगल O कितना आ गया, 360 माइनस में 270, है ना। तो एंगल O कितना आ गया, 90 डिग्री, तो एंगल O भी 90 डिग्री निकल के आ गया। तो हम बोल सकते हैं कि angle, angle O equal to angle Q equal to angle D equal to angle P equal to कितना आ गया, 90 डिग्री का निकल के आ गया। It means हम क्या बोल सकते हैं, it means O Q D P is a square, O, O Q D P is a Is a square, क्या है? स्क्वायर दे रखा है। इसका मतलब क्या बोलेंगे? O Q is equal to O P equal to Q D equal to P D equal to four centimetre. बस ये हमें यहां तक हमें अच्छे से पहुंचना था। बोलो बात समझ में आई अच्छे से? ठीक है, अब आगे कहानी समझो, अब आगे समझो, अब समझो हमारे पास क्या है, यहीं पे करते हैं, यहीं पे करते हैं। ये पूरा एडी हमें 15 दिया हुआ है, कितना? 15, जिसमें से क्यूडी 4 आ गया है, तो 15 में से 4 गया 11, ये आपका 11 सेंटीमीटर आ गया। ये 11, ये एक्सटर्नल पॉइंट है, तो ए आर भी कितना आएगा? 11 ही आएगा। ठीक है, अब हमें पूरा ए बी दे रखा था 13 सेंटीमीटर, अगर पूरा ए बी 13 है और ये 11 आया है तो ये कितना आएगा? 2 निकल के आएगा। और अगर ये 2 है तो बी एस भी कितना आएगा? 2 निकल के आएगा। और पूरा बी सी हमें 7 सेंटीमीटर दे रखा है और ये 2 तो कितना आएगा? 5 आएगा। और अगर ये 5 है, ये एक्सटर्नल पॉइंट, तो एक्स भी कितना आएगा? एक्स भी आपका 5 ही निकल के आएगा। तो इस तरीके से हम करेंगे तो एक्स कितना आ गया अपने पास? 5 सेंटीमीटर निकल के आ जाएगा। बोलो बात समझ में आई या फिर नहीं आई? हमने पूरा का पूरा जो है इस डायग्राम को भर के बड़े आराम से यहां पर निकाल लिया। समझ में आया क्या करना है? तो जो बीच में है ना, बीच में यहां से ये 4, तो ये सारे 4 होंगे। क्यों? क्योंकि एक स्क्वायर बन चुका है। ये कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन में, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया। सेम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, आइए इसको समझने का प्रयास करें, थोड़ा सा अलग है, ठीक है। कह रहा है find the radius of the circle, हमें सर्कल का रेडियस फाइंड आउट करना है। और यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है कि एंगल डी लिखा नहीं है, एंगल डी जो है आपका क्या होगा, 90 डिग्री का एंगल होगा। तो हम क्या करेंगे, सेम वही काम करेंगे, इसको जोड़ देंगे इससे इस तरीके से, ये हमने जोड़ दिया, ठीक है। ये 90 डिग्री दे रखा है, है ना, सुनना, ये 90 डिग्री है, ये 90 है भाई, रेडियस टेंजेंट 90, ये गिवन 90, रेडियस टेंजेंट 90, तो ये तीन नब्बे, तो ये भी 90। इसका मतलब क्या है, ये आपके पास क्या है, एक स्क्वायर बन गया। इसका हमें रेडियस निकालना है, मतलब ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, और ये चारों जो है क्या रेडियस है, मतलब ये हमें क्यू डी, ये आर निकालना है हम लोग को बेसिकली। क्या निकालना हमें, आर निकालना है। तो आइए आर निकालने का प्रयास आराम से करते हैं, किस तरीके से किया जाएगा, ठीक है। सबसे पहले मुझे बी एस दे रखा है 5 सेंटीमीटर, अगर बी एस 5 है, ठीक है, इसका मतलब बी आर भी 5 होगा। हम बोलेंगे B S is equal to B R equal to 5 centimetre, तो ये 5 सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। अगर बी आर 5 आ गया और ए बी टोटल 23 है, तो ए आर कितना आएगा, तो हम बोल सकते हैं ए आर आएगा, ए आर आएगा 23 माइनस में 5, तो ए आर निकल के आ कितना हमारे पास 18 आएगा, हाँ 18 सेंटीमीटर निकल के आ गया। ए आर कितना आ गया, 18 आ गया। अगर ए आर 18 है तो ए क्यू भी तो 18 होगा ना, एक्शन पॉइंट टेंजेंट की लंबाई, तो A R equal to A Q, A R equal to A Q is equal to 18 centimetre.
और अगर ए क्यू एटीन है तो क्यू डी कितना होगा, 29 में से माइनस करेंगे तो क्यू डी कितना निकल के आएगा, जो कि आर है वो आएगा 29 माइनस में 18, जो कितना आ गया अपने पास 11 सेंटीमीटर निकल के आ गया। तो इसका मतलब हमारे पास रेडियस जो है वो 11 सेंटीमीटर हो जाएगा। क्वेश्चन ये बहुत ज्यादा आसान बन जाता कब, जब ये समझ जाए कि यहाँ पर हमारा जो रेडियस है, है ना, वो एक ये बीच में क्या बना रहा है, एक स्क्वायर बना रहा है, है ना। अब भाई ये रेडियस दे रखा है, अब यहां तक कैसे पहुंचे, ये लंबाई निकाल लो, ये लंबाई निकाल लो, ये सारे चारों आपस में क्या है, ये चारों आपस में क्या कर रहे हैं, एक स्क्वायर बना रहे हैं, तो ये जितना आएगा उतना ही आपके चारों लंबाई निकल के आएगी। स्क्वायर के चारों साइड क्या होती है, बराबर होती है। समझ में आया किस प्रकार का करते हैं इस क्वेश्चन को अच्छे से। चलिए नेक्स्ट चलते हैं थर्ड क्वेश्चन, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। पहला काम तो सेम है भाई, ये रेडियस और ये टेंजेंट 90 डिग्री, रेडियस टेंजेंट 90 degree, right angle triangle है, तो ये क्या आपका स्क्वायर है। मैं बार बार नहीं लिख रहा इन चीजों को, ये आपका स्क्वायर है, मतलब अगर आर है, ये आर है, तो ये आर है और ये भी क्या है, आर है, ठीक है। सुनो ध्यान से, अगर ये आपका आर है तो ये टोटल कितना होगा, बीसी, बीसी कितना दिया हुआ है, 48 दे रखा है, तो ये होगा 48 माइनस में आर, ठीक है, और ये भी कितना होगा, 48 माइनस में आर। समझना ध्यान से क्या बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। अच्छा ए बी कितना दिया है, ए बी 14 दे रखा है, ए बी कितना है, 14 है, और ये आर है, कितना आएगा, 14 माइनस में आर, और एक एक्सटर्नल पॉइंट, तो ये भी कितना होगा, 14 माइनस में आर निकल के आएगा। तो हमने इस तरीके ट्रायंगल को भर दिया। अब कॉन्सेप्ट याद आ रहा है क्या था, कॉन्सेप्ट ये था कि एसी को जोड़ने पर क्या निकल के आ रहा है, एसी कितना होगा निकालना है। अरे यार एसी निकालना आसान है, एसी में नहीं दे रखा ना, हमें केवल एबी और बीसी दे रखा था, एसी हमें नहीं पता, पर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, पाइथागोरस थ्योरम याद करो, पाइथागोरस चाचा को क्या बोलते हैं वो, वो बोलते हैं भाई किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल पे तो एसी का जो स्क्वायर है वो आएगा एबी का स्क्वायर और प्लस में बीसी का स्क्वायर निकल के आएगा, ये हिसाब किताब होगा, हाँ या ना, ठीक है। तो आएगा एसी का स्क्वायर आएगा एबी का स्क्वायर, एबी कितना अपने पास, A B A B A B fourteen, तो 14 का स्क्वायर और प्लस में बीसी कितना है, बीसी आपको 48 है, तो 48 का स्क्वायर हमें दे रखा है इस तरीके से, ठीक है, है ना। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, मैं आपको तकनीक बताऊं निकालने का, एक तकनीक बताऊं मैं आपको निकालने का, आसान तरीका, ये ना थोड़ा लेंथी पड़ जाएगा। हम ना किसी सेम नंबर से, मैं इसको 2 से डिवाइड कर देता हूं, समझना मैं ट्रिक है, हालांकि हम नॉर्मल कर सकते हो बट ट्रिक समझो। मैंने क्या करा, मैंने बोला एसी का स्क्वायर इक्वल टू आ गया 7 का स्क्वायर प्लस में 24 का स्क्वायर। अब ये आसान है इसके मुकाबले निकालना, कितना एसी का स्क्वायर कितना निकल के आएगा 49, ठीक है, और प्लस में मतलब हाफ किया मैंने, ठीक है, ठीक है, 24 का स्क्वायर 576 कितना आएगा, 576 आ गया। तो एसी का स्क्वायर कितना निकल के आ गया अपने पास, 625। तो एसी कितना आ गया अपने पास, ये रूट में 625 और एसी जो है कितना आ गया, 25 निकल के आ गया। तो ये इस तरीके से मैंने एसी निकाला, ठीक है, लेकिन मैंने हाफ किया था तो जो एसी निकल के आएगा ना ये डबल निकल के आएगा। जैसे यहाँ पर मैंने हाफ कर दिया था ना, तो आप मल्टीप्लाई कर दो तो एसी एक्चुअल निकल के आ गया टू मल्टीप्लाई बाय 25, जो कि आ कितना, एसी आ गया 50 सेंटीमीटर। इस अब देखो ये कितना आसान था। अब आप इसका स्क्वायर करोगे, इसका स्क्वायर करोगे, थोड़ा लेंथी पड़ जाएगा। तो मैंने क्या करा, सेम नंबर से डिवाइड कर दिया। अभी टू डिवाइड किया, याद रखना बाद में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो डिवाइड करके आंसर निकाल लिया, जो भी आंसर आया भाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, हमने डिवाइड किया था तो फिफ्टी निकल के आ गया। तो एसी जो है फिफ्टी निकल के आ चुका है, ठीक है। अगर कंफ्यूज हुए हो ना तो नॉर्मल कर लेना यार, कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है। एसी फिफ्टी आ गया, तो यहाँ से एसी जो है वो फिफ्टी निकल गया, ठीक है। तो यहाँ से एसी कितना आ गया, एसी आ गया फिफ्टी सेंटीमीटर। बात समझ में आई नहीं आई? अगर अपने पास एसी फिफ्टी सेंटीमीटर है, एसी का मतलब क्या है, A R plus C R, A R plus में आर सी, ये आ गया कितना फिफ्टी, ए आर कितना है फोर्टीन माइनस में आर, आर सी कितना है फोर्टी एट माइनस में आर इक्वल टू फिफ्टी निकल के आ गया, ठीक है। तो आठ चार बारह, चार पाँच सिक्सटी टू माइनस में two R equal to fifty आ गया, ठीक है। तो सिक्सटी टू माइनस में fifty equal to two R निकल के आ गया, तो बारह इक्वल टू टू are आ गया और आर आ गया ट्वेल्व अपॉइंट पे टू और आर कितना आ गया सिक्स सेंटीमीटर, तो रेडियस आ जाएगा अपने पास सिक्स सेंटीमीटर निकल के, ठीक है। तो इस रेडियस बेस्ड क्वेश्चंस आपके आते हैं जहां पर यहां पर क्या बन रहा होता है, स्क्वायर बन रहा होता है। ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि बीच में स्क्वायर बनेगा तो ये आर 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 कर देना है। सेम जैसे हमने यहाँ पर क्या करा आर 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 और सेम यहाँ पर क्या करा R R four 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 अपने आप दोनों प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर मैंने आपको करा दिए हैं। अब अपने पास क्या है, टाइप टू, टाइप थ्री और टाइप फोर खत्म हो गया। नेक्स्ट टाइप, अब जितने भी टाइप्स आएंगे बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जहां पर पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल हो रहा होता है। हमें यहाँ पर क्या ए बी की लंबाई निकालनी और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है आपके NCERT Exemplar में, पीवाईक्यू में बहुत बार आया हुआ है क्वेश्चन, बहुत बार आ रखा है, जहां पर पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करना पड़ता है बहुत सारे Circles में। और सेम ऐसे ये जो क्वेश्चन है आपका, इसमें भी पाइथागोरस थ्योरम लगना है, ये जो क्वेश्चन है इसमें भी आपका पाइथागोरस थ्योरम लगना है। तो अभी आगे जो टाइप्स आने वाले हैं वो बहुत ज्यादा और हार्ड लेवल्स के होंगे, मुश्किल धीरे धीरे सारे हमारे पास लेवल्स बढ़ता चला जाएगा। चाहे आप बेसिक से हो चाहे स्टैंडर्ड से हो, दिमाग में आता है सर हमारे लिए है, बेसिक वाले कहते हैं हमारे लिए है नहीं है, स्टैंडर्ड वाले हमारे लिए है नहीं है। अबे भाई दोनों के लिए है, चाहे बेसिक से हो चाहे स्टैंडर्ड से, फर्क नहीं पड़ता, आपको पूरी सीरीज अटेंड करनी। मैंने इसी हिसाब से बताई है, आसान क्वेश्चन प्लस मुश्किल क्वेश्चन, ज्यादा अंतर दोनों में नहीं होता। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करो।
नेक्स्ट पार्ट के लिए कमेंट करो अभी जाके कि ये डन हो गया है, पार्ट थ्री लेके आओ। और जैसे दस हजार व्यूज और तीन सौ कमेंट होते हैं तो नेक्स्ट पार्ट लेके आया जाएगा आप लाइक ले, और लास्ट पार्ट होगा सर्कल खत्म। और इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं जल्दी जल्दी कमेंट करके शेयर करना, ताकि मैं अब नेक्स्ट ना एपी और ट्रायंगल्स के ऊपर काम कर सकूं। ज्यादा समय नहीं है तो प्लीज जितना हो सके उतना शेयर करना। तो आज की वीडियो इतना ही। Thank you so much for watching. Hare Krishna.